डिस्कस करेंगे tata power को तो डिस्कस करेंगे ही और साथ में टाटा कंज्यूमर को भी डिस्कस करेंगे। क्यों टाटा कंज्यूमर को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि टाटा कंज्यूमर के रिजल्ट डिक्लेयर होते हुए दिखे हैं। तो एपिसोड में लास्ट तक बने रहें, प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन करेंगे। पिछले 6 मंथ में स्टॉक ने एक वन साइडेड ट्रेंड दिखाया और लोअर प्राइस से देखेंगे तो अच्छी खासी तेजी दिखी, नियर अराउंड 30% की। लेकिन पिछले 1 मंथ में स्टॉक में -10% तक के गिरावट दिखे हैं। और यहाँ देखें इस स्टॉक को तो 1% के गिरावट, 10% के गिरावट दिखे हैं। 8 नवंबर को इसके क्वार्टरली नंबर्स आने हैं, इससे पहले मुझे लगता है कि थोड़ा कॉशन बरतना चाहिए। यहाँ देखेंगे तो रिसेंट में जो कंपनी में जो डील रहे हैं, कुछ बड़े डील्स नहीं रहे। अपडेट्स भी आपको कॉमनली ही दिखेगा। एक बजाज ग्रुप को कंपनी ने captive solar power project delivery agreement को लेकर के एक न्यूज दिखा। टेक्निकल ट्रेंड इस समय वीक है, डिलीवरी बेटर है। इसके चार्ट को समझें, इससे पहले एक बार टाटा कंज्यूमर को देखेंगे। टाटा कंज्यूमर पिछले 6 मंथ की से ट्रेंडिंग है, 1 मंथ ट्रेंडिंग है और 5 डेज भी ट्रेंडिंग है। यानी देखेंगे तो एक sustainable trend one sided form में इस स्टॉक में दिख रहा है और जो क्वार्टरली नंबर्स रहे हैं वो भी काफी फेवरेबल हैं। यहाँ अगर इस स्टॉक के क्वार्टरली नंबर्स को देखें तो जो एस्टिमेट नंबर था 328, इसको इसने बीट करा 10% से, रेवेन्यू 0.2% से, ईबीटा 2.3% से और मार्जिन 30 बेसिस पॉइंट से जो एक्सपेक्टेशन था उसको बीट करा। इसके कंपैरेटिवली जो एक्चुअल नंबर थे रेवेन्यू के, चूंकि एक्सपेक्टेशन ज्यादा थे इसीलिए 0.2% ही जो एक्सपेक्टेशन को बीट करा, लेकिन एक्चुअल 11% ग्रोथ दिखा, 1.2% प्रॉफिट, 23% ईबीटा और 150 बेसिस पॉइंट्स के जो मार्जिन है वो इंप्रूव होते हुए दिखे हैं। यहाँ आप इजीली पाएंगे ये जो लेवल दिख रहा है लगभग पिछले 1046, यानी लगभग पिछले आप ये मान करके चलिए कि 140 दिन से कंसोलिडेट फॉर्म में है। यानी लगभग आप ये मान करके चल सकते हैं कि 6 मंथ का जो ड्यूरेशन रहा इस स्टॉक में, 6 मंथ से स्टॉक एक रेंज में ही कंसोलिडेट कर रहा है। इसके साथ ही देखेंगे तो ये एक ट्रेंड लाइन है जिसको रिस्पेक्ट कर रहा है और इस समय का trend higher high higher low दिख रहा है। इस जोन में आप चाहें तो धीरे धीरे इस स्टॉक को एक्युमुलेट करें। एसएल चाहे तो आप 840 के नीचे के एसएल को ले सकते हैं और इजीली इस स्टॉक में आपको टारगेट जो है 1000 और 1200 प्लस तक के लेवल भी 6 मंथ में इजीली दिख सकता है। लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों व्यूज पॉजिटिव हैं, क्योंकि देखेंगे तो धीरे धीरे ट्रेंड जो है इस स्टॉक में अपर साइड दिख रहा है। अब एक बार tata power को देखेंगे कि tata power का क्या ट्रेंड दिख रहा है।
tata power ट्रेंड बिल्कुल वीक है, यहाँ सपोर्ट से एक बाउंस बैक दिख रहा है और मुझे लगता है कि एक रिजेक्शन इस स्टॉक में 210 के आसपास के लेवल का वेट करें। यहाँ देखेंगे 218 और 10 एक वैल्यू बाइंग जोन होगा, या फिर 256 के लेवल को ब्रेकआउट करने दे। शॉर्ट टर्म ट्रेडर इस बीच में बिल्कुल इग्नोर करेंगे। जिन्होंने भी यहाँ पे लॉन्ग करा है 224 के नीचे के स्ट्रिक्टली एसएल को फॉलो करें।